सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Google Adsense GDPR के बारे में। GDPR क्या है? GDPR Google data protection regulation है, ठीक है। तो ये GDPR जो है इसे क्यों लागू किया गया, ये रूल्स क्यों लाया गया, इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। अगर हम इससे ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो लर्न मोर पे जाके आप रीड कर सकते हैं और यहाँ पे गॉट it अगर कर देते हैं तो ये आप एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। इसमें कोई फॉर्म वगैरह नहीं है, इसे आप जैसे ही गॉट it करेंगे ये यहाँ से हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं GDPR क्या है। ये है गूगल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन। ये क्यों बनाया गया है? ये इसलिए बनाया गया है गाइस कि जैसे आप कुछ भी सर्च करते हैं कहीं पे भी अपने गूगल पे या फिर यूट्यूब पे या किसी वेबसाइट पे, तो आपको दिखाया जाता है, उससे रिलेटेड ऐड दिखाया जाता है आपके फेसबुक पेज पे, आपके जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं जिस जिसको आप यूज़ करते हैं वहाँ पे आपको दिखाया जाता है उससे रिलेटेड ऐड, ठीक है। तो वो ऐड आपको ना आए तो उसके लिए है ये GDPR, ठीक है। उसी के लिए बनाया गया है ये GDPR, ताकि आपसे बिना पूछे वो ऐड आपको ना दिखाया जाए। बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं जो कि इस रूल को ब्रेक करते हैं। जैसे आ, ले सकते हैं हम फेसबुक, तो फेसबुक पे जैसे आप कहीं पे भी कुछ भी सर्च करते हैं, किसी भी वेबसाइट पे या फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, कुछ भी आप सर्च करते हैं तो आपके पेज पर ऑटोमेटिक उससे रिलेटेड या फिर वही चीज़ें आपको ऐड के ज़रिए दिखाया जाता है आपको, और आपको उसमें इंटरेस्ट जगाया जाता है। यानी कि एक तरीके से इनडायरेक्टली आप उस पर क्लिक करें, उसको याद रखें, इसलिए वहाँ पे ऐड चलते रहती है और आपके विदाउट परमिशन के, ठीक है, और आपकी पेज पर चलता है और, और आपसे परमिशन भी नहीं ली जाती है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे मेंटेन करने के लिए ये GDPR बनाया गया है। ये रूल जो है यूरोपियन कंट्री द्वारा लागू किया गया है। वहाँ पे बना है ये रूल कि जो भी हम सर्च करते हैं वो cookies जो हमारा सेव हो जाता है गूगल में या फिर किसी अदर वेबसाइट में, तो वहाँ से उसका मिसयूज़ ना हो, इसलिए ये जो रूल रेगुलेशन है GDPR ये बनाया गया है, ठीक है। तो आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा कि GDPR क्या है। तो GDPR को ओके करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ से बैक चलेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे इंस्ट्रक्शन वगैरह हैं, आप रीड कर सकते हैं GDPR के बारे में, पढ़ सकते हैं, कई सारे रूल रेगुलेशन इनके बारे में है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से रीड कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं रीड करना है तो सीधे आप बैक चले जाइए और बैक जाने के बाद यहाँ पे गॉट it करिए। गॉट it करने के बाद क्या है कि ये चीज़ें जो है आपको दिख रही है ये हाइड हो जाएगी और आप यहाँ से तुरंत अंडू भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे देखते हैं, मैंने गॉट it कर दिया है। यहाँ पे देखते हैं हाइड हुआ है कि नहीं हुआ है। व्यू मोर पे क्लिक करते हैं तो व्यू मोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से पेज खुल के आ जाएगा, जो हमारा Adsense पेज है वो खुल के आ जाएगा। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी किसी भी तरह का वो फॉर्म हमें फिल करने के लिए नहीं आया है। इसका मतलब है कि GDPR got it, यानी कि हमने एक्सेप्ट कर लिया है। सो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।